अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। इस मॉड्यूल में हम थोड़ा सा Social Ideas को रिविज़िट करेंगे और फिर आगे उसको सोशल चेंज और सोशल इनोवेशन के साथ रिकनेक्ट करेंगे। आपको याद होगा पिछले मॉड्यूल में हमने Social Ideas के बारे में बात की थी कि ये अनफॉर्म्ड कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो अभी एक किसी ख़ास शक्ल में नहीं होते, अभी हमें नहीं पता कि वो इम्प्लीमेंटेबल हैं या नहीं हैं। आप कह सकते हैं कि Social Entrepreneurship के हवाले से ये रॉ मटेरियल का काम करते हैं आइडियाज़। उनको अगर हम सही तरीके से चैनलाइज कर सकें, अपॉर्चुनिटीज़ को रिकग्नाइज़ कर सकें कि ये वायबल हैं और अपॉर्चुनिटी में ट्रांसलेट हो सकते हैं through innovative implementation of course. तो ये जो आइडियाज़ हैं ये कहाँ से आते हैं, इसके हवाले से भी हमने पिछले मॉड्यूल में थोड़ी सी बात की थी। आ, इस हवाले से बहुत से मिथ Social Entrepreneurship की दुनिया में जो हैं वो मौजूद हैं, कुछ उनमें से रियलिटीज़ भी हैं, या आप कह सकते हैं कि उन मिथ्स को जिन लोगों से वो एसोसिएटेड थे उन्होंने रियलिटी एक्चुअली बना दिया। बाज़ Social Entrepreneurship के बारे में कहा जाता है कि उनका मकसद होता था कि आज के दिन वो एक सौ आइडियाज़ जो हैं वो जमा करेंगे, वो कहाँ से आएंगे ये पता नहीं। इसी तरह एक कंक्रीट एग्जांपल जो है वो अनीता रॉडिक की है, the body shop की जो एंटरप्रेन्योर है। अनीता रॉडिक जो हैं उन्होंने the body shop के नाम से आप कह सकते हैं ह्यूमन या सोशल कंज्यूमरिज्म की बुनियाद डाली। जो एनिमल टेस्टेड मटेरियल्स यूज़ होते थे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के अंदर, उसकी बजाय उन्होंने नेचुरल प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करते हुए ख़ास तौर पर डेवलपिंग कंट्रीज़ में फेयर ट्रेड जो है उसको फ़रोग़ दिया। अनीता रॉडिक के बारे में कहते हैं कि जब वो अपने घर से निकल के चलना शुरू करती थी, जो उनकी पहली और दूसरी शॉप थी उसकी तरफ, तो वो उनको हर चीज़ जिसको वो देखती थी उससे वो कोई आइडिया जो है वो लेती थी और वो उन आइडियाज़ को एक्चुअली ट्रांसलेट करती थी into practice. For example natural products का इस्तेमाल, for example refill, for example जो साशे या आप कहते हैं टेस्टिंग पैक्स, ये सारी चीज़ें जो हैं, ये सारी इनोवेशंस अनीता रॉडिक ने the body shop से शुरू की थी, जो बाद में कॉस्मेटिक्स की दुनिया में ख़ास तौर पर और और बहुत सारी कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के अंदर आम प्रैक्टिस बन गई।
अनीता रॉडिक का द बॉडी शॉप का कॉन्सेप्ट जो था, अगरचे उसके बारे में कहा जाता है कि वो बॉरोड था यूएस का द बॉडी शॉप से, लेकिन उसके साथ जो उसका ह्यूमन और सोशल एलिमेंट था दो तरह से, एक नेचुरल प्रोडक्ट्स का यूज़ और फेयर ट्रेड ख़ास तौर पर डेवलपिंग कंट्रीज़ में, और दूसरे वो सारी इनकम जो उनको हासिल होती थी द बॉडी शॉप से उसको अमूमन सोशल कॉजेज़ के लिए इस्तेमाल करना। She was a human rights advocate, she was a very active environmentalist. उनका बच्चों के हकूक़ के लिए बहुत सारा काम है, बहुत सारे कॉजेज़ जो हैं सोशल वो उनको आ, उनके साथ एसोसिएटेड रहीं। और सबसे बढ़कर उन्होंने द बॉडी शॉप की सारी इनकम जो है वो पूरी की पूरी अपनी वफ़ात पर इन सोशल कॉजेज़ के लिए वक्फ़ कर दी। तो द बॉडी शॉप और अनीता रॉडिक के जो आइडियाज़ हैं उनकी प्रैक्टिकलिटी एक तरह से वक्त के साथ साथ इवॉल्व हुई। वाकई वो जो मिसाल दी जाती है कि वो जब घर से निकल के चलना शुरू करती थी, तो अगर आप इसको उनके बिज़नेस या Social Entrepreneurship के जर्नी के तौर पर देखें तो कैसे उन्होंने एक घरेलू ख़ातून जिसके हस्बैंड दूर थे कहीं थे, उनके बारे में इंफॉर्मेशन नहीं थी, वो अपनी दो बच्चियों के लिए कोई इनकम जो है वो उसकी मौका ढूंढ रही थी, वहाँ से वो शुरू करती हैं। फिर वो नेचुरल प्रोडक्ट्स का यूज़ ताकि एनिमल टेस्टिंग ना करनी पड़े, फिर रीफिल का कॉन्सेप्ट, फिर फेयर ट्रेड का कॉन्सेप्ट, और अल्टीमेटली वो सारी की सारी इनकम जो है उसको सोशल कॉजेज़ के लिए वक्फ कर देना। तो ये इसी तरह है जैसे आप सड़क पर चलते जा रहे हो और आप कहीं इधर से कोई चीज़ देखें उठा लें, इधर से कोई चीज़ देखें उठा लें, तो इस तरह से वो आइडियाज़ जनरेट करती और उनको इम्प्लीमेंट करती थी। आइडियाज़ जो हैं उसके मुख्तलिफ सोर्सेज हो सकते हैं, हर कोई अनीता रॉडिक नहीं होता कि वो चलता जाए और उसको आइडियाज़ आते जाएं और वो उनको इम्प्लीमेंट करता जाए। हमने पिछले किसी मॉड्यूल में बात की थी कि आइडियाज़ के सोर्सेज में लोगों के पर्सनल एक्सपीरियंसेस हो सकते हैं, उसमें लोगों की हॉबीज़ हो सकती हैं जिनसे वो इंस्पिरेशन लेके कोई Social Entrepreneurship जो है वो शुरू कर सकें। वो क्वाइट एक्सीडेंटल हो सकते हैं, सेरेंडिपिटी के लोग, काबिल लोग जब किसी चीज़ को करने के लिए सोचते हैं तो कोई इनोवेटिव आइडिया आ जाए और वो उसको करें। आइडियाज़ का एक सोर्स आजकल जो मीडिया से अवेयरनेस क्रिएट हुई है वो हो सकती है कि किसी अखबार में या किसी टीवी चैनल पर कोई रिपोर्ट चली हो और किसी ने उसको देखा और उस हवाले से कोई Social Entrepreneurship स्टार्ट कर दिया। फॉर एग्ज़ाम्पल, कोई यूएस सिटीज़न अपने घर में बैठा हुआ टीवी पर ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की कोई रिपोर्ट देखता है अफ्रीका के हवाले से और फिर वो कोई इस किस्म का सोशल एंटरप्राइज़ शुरू करता है जो कि अफ्रीका में ह्यूमन राइट्स को प्रमोट करने के लिए ताउन करे या उसको फैसिलिटेट कर सके।
इसी तरह आइडियाज़ जो हैं वो सिस्टमेटिक सर्च के ज़रिए से भी सोशल एंटरप्रेन्योर जो हैं वो उनको आ, करते हैं। लेकिन सारे आइडियाज़ जो हैं वो इम्प्लीमेंटेबल नहीं होते। अगले मॉड्यूल में हम देखेंगे कि Social Ideas जो हैं किस तरह इनोवेटिवली ट्रांसलेट होते हैं अपॉर्चुनिटी में। Thank you.